नमस्कार बच्चों, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार क्वेश्चन नंबर तीन हम कर रहे हैं, जिसमें हमें इन दो संख्याओं का के प्रथम तीन सार्वगुणज निकालने हैं। आइए हम देखते हैं। तो बच्चों, सार्वगुणज के लिए हम पहले इनके गुणज निकालेंगे। देखिए, बारह के गुणज। आशा करता हूँ मेरा पिछला वीडियो आपने इसका प्रथम भाग का ज़रूर देखा होगा, तो आपने समझा होगा गुणज क्या है। गुणज का मतलब होता है वे संख्याएं जो बारह के पहाड़े में आती हैं। तो हम बारह का पहाड़ा देखते हैं या बारह के गुणज लिखते हैं। बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, बारह पाँचे साठ, बारह छीक बहत्तर, बारह साते चौरासी, बारह आठे छियानवे, बारह नौ एक सौ आठ, बारह दहे एक सौ बीस। इसके आगे भी बारह का जो पहाड़ा है, बारह गुना ग्यारह होता है एक सौ बत्तीस, बारह बारह एक सौ चौवालीस, बारह तेरह एक सौ छप्पन, बारह चौदह एक सौ अड़सठ, बारह पंद्रह एक सौ अस्सी। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से ये है बारह के गुणज। ऐसे ही हमने अठारह के गुणज लिखने हैं बच्चों। तो इसके लिए बच्चों आपको पहाड़े अच्छे से आने चाहिए, है ना। जिस बच्चे के पहाड़े स्ट्रांग होंगे उसको तो ये सवाल बड़े आसानी से हो जाएगा, वरना आपको गुना कर करके पहाड़े लिखने पड़ेंगे। देखिए अठारह के गुना, जब जिसको पहाड़े आते होंगे वो सीधा अठारह का पहाड़ा लिख देगा, जिसको पहाड़े नहीं आते होंगे वो गुना कर करके देख ले। तो अठारह एकम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिये चौवन, अठारह चौके बहत्तर, अठारह पाँचे नब्बे, अठारह छीके एक सौ आठ, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, अठारह आठे एक सौ चौवालीस, अठारह नए एक सौ बासठ, अठारह दहे एक सौ अस्सी, अठारह ग्यारह एक सौ अठानवे, अठारह बारह दो सौ सोलह, अठारह तेरह दो सौ चौंतीस। आशा करता हूँ इतने से ही हमारा काम चल जाएगा, नहीं चला तो फिर आगे और पहाड़े लिख लेंगे। अब हमें बच्चों क्या लिखने हैं? सार्वगुणज लिखने हैं। अब हमें क्या लिखना है? सार्वगुणज। और कितने सार्वगुणज? पहले तीन सार्वगुणज लिखने हैं। तो देखते हैं, ढूंढते हैं सार्वगुणज। सार्वगुणज यानी इन गुणजों में जो दोनों में होगा। तो देखिए ये है बारह, चौबीस, छत्तीस, यहाँ है अठारह, छत्तीस। तो पहला नंबर देखिए बारह चौबीस के बाद आया छत्तीस, यहाँ भी है छत्तीस। तो छत्तीस वह पहली संख्या है जो इसमें भी है और इसमें भी है, तो ये पहला सार्वगुणज हो गया। आगे देखते हैं अड़तालीस, साठ, बहत्तर, चौवन, बहत्तर। तो ये बहत्तर संख्या यहाँ भी है और यहाँ भी है।
ठीक है बच्चों, तो ये है सार्वगुणज। आगे है चौरासी, छियानवे, एक सौ आठ, एक सौ बीस, नब्बे, एक सौ आठ। कौन सी संख्या बच्चों देखो, यहाँ पे देखें, ये है एक सौ आठ, ये भी है एक सौ आठ, एक सौ आठ, तो ये यहाँ आ गया। अगली ढूंढना चाहेंगे तो 120, 132, 144 और यहाँ 126, 144, तो 144 और 144। लेकिन हमें सिर्फ पहले तीन सार्वगुणज बोले हैं, इसलिए हम तीन सार्वगुणज निकाल कर इसको छोड़ देंगे। और बच्चों मैंने पिछली बार भी समझाया था, पिछले वीडियो में भी, सार्वगुणज की एक खास बात यह है कि जो पहला नंबर होगा उसी का पहाड़ा चलेगा। देखो छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, छत्तीस तीन एक सौ आठ, इसका मतलब हमारा उत्तर बिल्कुल सही है। तो ये इसके पहले तीन सार्वगुणज आ गए हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद बच्चों।